Hello friends, welcome to civil engineering destination. आज हम आपके लिए बहुत अच्छी जॉब रिक्रूटमेंट लेके आ रहे हैं। HPCL Hindustan Petroleum Corporation of India Limited की तरफ से बेसिकली एक महारत्न PSU है। यहाँ पे इसे Officer Engineer के लिए रिक्रूटमेंट निकल के आ रही है, जहाँ पे अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं। प्रॉपर रेगुलर जॉब है, परमानेंट सरकारी नौकरी है। सैलरी आपकी 15 लाख रुपए की CTC रहने वाली है। एक बहुत शानदार मौका है आप सबके लिए। जो लोग इस कंपनी में Interested हैं, इस पोस्ट में Interested हैं, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हम आपको अपने इस वीडियो में इससे रिलेटेड सारी जानकारी देने वाले हैं। और friends, welcome to our channel civil engineering destination for regular job updates. अगर आपने अभी तक हमारे channel को लाइक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जहां पे आपको डेली बेसिस पे रेगुलर जॉब अपडेट्स मिल जाती हैं। इसी के अलावा फ्रेंड्स, आप सब हमारी वीडियोस देखते हैं, हमें काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। बेटा देखा, ऐसे ऐसा मत किया करिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसे देखिए सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाया करिए, ताकि हमारे channel पर जितने भी अपडेट्स आती हैं, जितनी भी वीडियोस आती हैं, सबकी जानकारी आपको एज सुन एज पॉसिबल मिल सके। अब सीधे बात करते हैं रिक्रूटमेंट के बारे में। This is coming from Hindustan Petroleum Corporation Limited HPCL। Basically यहाँ पे से बहुत सारी रिक्रूटमेंट निकल के आ रही हैं, ठीक है। इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है 18 सितंबर से। लास्ट डेट 18 अगस्त से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है और जो इसकी लास्ट डेट है 18 सितंबर रखी गई है, तो उससे पहले यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। इसके एग्ज़ाम में कैसे सवाल आते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। अगर हम पोस्टों की बात कर लेते हैं तो mechanical engineer, electrical engineer, instrumentation engineer, civil engineer के लिए पोस्टें हैं। मैकेनिकल की सबसे ज़्यादा वैकेंसी है 57 वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए 16 वैकेंसी है, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 36 हैं, CIVIL ENGINEERING के लिए 30 वैकेंसी है, केमिकल के लिए 43 वैकेंसी है। सैलरी यहाँ पे आपको 50,000 से लेके 1,60,000 के बीच में मिल जाएगी, ठीक है। मैक्सिमम एज लिमिट 25 ईयर्स रख दी गई है। असेंशियल क्वालिफिकेशन में अगर आपके पास चार साल का अगर चार साल की डिग्री है अपने ही डिसिप्लिन में, सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन में, तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। केमिकल वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली जो प्रोसेस होता है वहाँ पे केमिकल वालों की ज़रूरत पड़ती है। बेसिकली मेन देखिए फ्रेशर के लिए यही पोस्टें हैं और फाइनल ईयर के लिए यही पोस्टें हैं। इसके अलावा बाकी जो पोस्टें हैं वो सब एक्सपीरियंस वालों के लिए हैं, जैसे कि senior officer city gas distribution CGD की पोस्ट है, वहाँ पे भी चार साल का बी बी टेक मांग लिया गया है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में और इंस्ट्रूमेंटेशन में, लेकिन तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। लेकिन जो एक्सपीरियंस है बहुत ही क्रिस्प है, बहुत कम लोगों को उस चीज़ में एक्सपीरियंस होता है। Senior officer LNG business की भी पोस्ट है। ऐसी बहुत सारी पोस्टें हैं, देख सकते हैं, सबके बारे में करके हम लोग बात कर लेंगे।
सैलरी सैलरी मैंने आपको बता दी आपकी कितनी रहने वाली है, ठीक है। थोड़ी और इसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो फंक्शनल एरिया वही सिविल रहने वाला है, ठीक है। इसी के अलावा वर्क एक्सपीरियंस जो है बेसिकली जो आपकी और जो पोस्टें हैं उसमें वर्क एक्सपीरियंस काफ़ी क्रिस्प मांग लिया गया है। जैसे कि अब मैं आपको दिखा देता हूँ, फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो सीनियर ऑफिसर सेल्स एलपीजी, यहाँ पे एमबीए मांग लिया गया है दो साल का, ठीक है। वैसे ही आप देख सकते हो senior officer city gas distribution operation and maintenance, तो यहाँ पे आपके पास मिनिमम थ्री ईयर एक्सपीरियंस मांग लिया गया है managerial role in city gas distribution system. अब ये एक्सपीरियंस हर किसी के पास नहीं होता है, लेकिन जिसके पास है वो यहाँ पे जा सकता है, ठीक है। सर सर यहाँ का जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है, पहले आपका एक एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद यहाँ पे आपका ग्रुप टास्क होगा, फिर एक पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसकी बेसिस पे यहाँ पे आपको रिक्रूट किया जाएगा, ठीक है। इसी के अलावा जो इसका टेस्ट होगा वो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के हिसाब से रहने वाला है। इसमें आपका जनरल एप्टीट्यूड में यहाँ पे आपका English language, quantity aptitude test ये सब आने वाला है, ठीक है। टेक्निकल में आपका जो आपका टेक्निकल होगा वो आपका क्वालिफाइंग नेचर का रहने वाला है। सैलरी मैंने आपको बता दी आपकी मिनिमम सीटीसी कितनी रहने वाली है। जो आपकी सीटीसी है उसमें आपका एचआरए, टीए, डीए सब यहाँ पे मिला रहेगा और जो आपको मेडिकल होता है वो भी मिल जाएगा। प्लेस पोस्टिंग आपकी ऑल ओवर India रहने वाली है। पहले पहले का आपका एक साल आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे रेगुलर कर लिया जाएगा। इसी के अलावा अगर आप एस सी एस टी यहाँ की जो एप्लीकेशन फ़ी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एस सी एस टी के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। ओ बी सी और जनरल के लिए यहाँ पे हज़ार रुपये प्लस जी एस टी यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। लास्ट डेट इसकी एटीन सितंबर रहने वाली है। अगर आपका यहाँ पे इंटरव्यू, आपको यहाँ पे अगर एग्ज़ाम देने जाना होगा और आप कहीं और हैं तो आपको यहाँ पे अगर थर्टी किलोमीटर से ज़्यादा का डिस्टेंस है तो आपको आपका जो ट्रैवलिंग होगा उसका टीए भी मिल जाएगा बस, लेकिन एस सी एस टी और फिजिकली हैंडीकैप को मिलेगा, इसके अलावा किसी को नहीं मिलने वाला है। बाकी यहाँ पे अप्लाई करने के लिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको सीधा इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो लोग Interested है एज सून एज पॉसिबल ज़रूर अप्लाई करें। बाकी इसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।